अभी हम बाइपास जीरो माइल के पास मौजूद हैं और यहां से कुछ देर पहले एक घटना इसी ट्रक से चापा एक स्कूल बच्चे की परती है इस्थिती सही है बच्चे का इलाइज के लिए पटना परसासने तुरंत करवाई करते हुए पटना परसासने एक्षन लेते ह हुए बच्चे के हॉस्पिटल में इडिमिन करवाया और यह साथ तस्वीरों में देख सकते हैं कि यहां से जो ट्राफिक जो जाम था उसको परसासन के द्वारा ट्राफिक को सुचारू रूप चालू कर दिया गया जा रहा है कि कि किसी भी लोगों को परसानी नहीं हो मेल परसासन के द्वारा जफ्त कर लिया गया है और हमारे परसासन के द्वारा जफ्त कर लिया गया है जो साथ तस्वीरों में देखा जा सकता है कि पटना पुलिस तुरांत पहुंच चुके है और इस्थिति को यह जो रास्ता है उसको सुचारू रूप से चालू करने के लिए पटना ट्राफिक पुलिस सारे मौजूद है इस्थिति को और सुचारू रूप से चालू कर दि दिकत नहों इसलिए हमारे पटना पुलिस ट्राफिक डिया सब्सक्राइब खूद है हम उनसे भी जाने का कोर्सिस करेंगे इस सितिति को यहां पड़ी सर सुबा में साल साथ बजे घटना घर जाती है ट्रक पर और यहां पड़ी पुरा ट्राफिक को जाम कर दिया जाता है क् अब एक बच्ची पार रूट क्रोस कर रही थी छोटी बच्ची थी लगबग 10 साल के उट्रक वाला को उपर से दिखाई पड़ा नहीं पड़ा भी तो अब समय पर हम लोग नहीं थे लेकिन बच्ची के पैर पर चड़ गया जिसको उसको हस्पीटल में भरती कराया गया है चालक को भी यहां के आक्रोसित लोगों ने खेर लिया था पुलिस कर्मियों के साथ भी धक्का मुक्य किया गया है चालक के साथ भी मारपीट की गई है उनको भी हस्पीटल में भरती करा गया है चालक को उनका गाड़ी के साथ तोड़ फोर और गाड़ियों के साथ दुटार के लोग नहीं थे इसका दूसरे लोगों ने नाजाई फैदा उठाया है जो नहीं होना चाहिए था गलत है कुछ लों के साथ मोभाइल भी तोड़ फोड़ किया घाड़ियों के साथ परसासन जो चालू करने के लिए मोजू जो टाफिक पर सासन थे उनके साथ भी कुछ असमाजिक तत्व के लोग मार पिट किये हैं, उनके साथ भी अभी सुचना मिली है, उनके साथ भी लोग धका मुकी और हाथा पाई किये हैं, परसासन भी चोटिल हैं, परसासन भी चोटिल हैं, आगे हम लोग इसमें देख रहे हैं, कौन-कौन लोग आ गया और परसासन भी कई परसासन भी चोटील है तो मैं उन तमाम जो लोगों से निवेदन करूँगा कि अगर कहीं ऐसी घटना हो तो कानून को अपने हाथ में नहीं ले परसासन उसके लिए है उचित करवाई करने के लिए अगर ट्राक है तो इस पर परसासन एक्षन तत्वों के साथ या फ़्वाफ भाब लेड लोगों के साथ कभी नहीं आए क्योंकि परसासन पर्षसन मुष्थ है और पक्षना के त्राफिक देस्वी के द्वारा यह तमाम जो रास्ते अबरूद किये गहते, कुछ समाजिक तत्वों के द्वारा, जो सू चारू रूप से चालू कर दी गई है मैं धिरच कुमार आप तक सचनी